दोस्तों काफे सारे छात्रों के कॉमेंट अक्सर आते रहते हैं इंकम सर्टिफिकट को लेकर जबी वो किसी भी परकार के स्कॉलर्षिप का फॉर्म फिलब करते हैं तो उनके मन में ये कन्फूजन हो जाते है कि जो income certificate है वो हमें किन के नाम से लगाना चाहिए income certificate है अपने नाम से बनाए या अपने पिता जी के नाम से बनाए ये पहला confusion था दूसरा confusion काफे सारे लोगों के मन में होते है जितने बेचार चातराय होते है जो scholarship के लिए खासकर आवेदन करते हैं कि income का जो सुरोत है जैसे किन का हम डाले क्योंकि हम already एक student है हमारे पास किसी भी परकार के income तो है नहीं हम income के सुरोत में किन का detail फिलब करें कितना किस परकार से हमें income आती है तो ये कैसे आपको फिलब करना है तिसरा confusion होता है कि जबी भी हम income certificate बनाते हैं तो कितना amount का income certificate एक scholarship का लाब लेने के लिए बनाना चाहिए जो आपको आगे चलके कभी भी किसी भी परकार के समस्या ना करें कोई भी परसानी आपको ना करें ये complete solution आपको आज के इस वीडियो में हम देने वाले वीडियो को आपन तक जरूर देखिए वीडियो अगर आपको पसंद है तो एक लाइक जरूर करिएगा साथी चैनल को जरूर सस्काइब करिएगा ताकि आने वाले वीडियो का जो भी नोटिफिकेशन होगा आपको मिल सकेगा सबसे पहले समझ लेते हैं कि ये income certificate आपसे क्यों मांगा जाता है किसी भी स्कॉलर्शिप के लिए तो देखिए income certificate मांगने का मुखिता सरकार का उद्यस होता है कि ये पता चले कि आप जो छातर है आपके परिवार का जो income है क्योंकि आप और एक छातर है पहले समझे क्योंकि छातर का किसे भी परकार का income नहीं होता है जिससे मैं आप student life में रह रहे होते हैं आपका सारा खर्चा आपके गर्जियन उठाते हैं तो आपका कोई income होता नहीं है तो इसलिए पहला confusion आप दूर कर लेजिए जबी आप income certificate बनाते हैं आपका खुद का वहां पे नहीं डालना होता है कि आप कितना कमाते हैं यह जो भी पूछा जाता है जिससे क्रेसे क्या आया है बिजनस से क्या आया है अन्य से क्या आया है उनका ही income डालना है, जिससे वो कमा रहे होंगे, क्रेसे से जो कमा रहे होंगे, website से जो कमा रहे होंगे, अन्य से जो कमा रहे होंगे, वो आपको डालना होगा, अब यहाँ पर confusion होता है छात्रों के मन में, कि यहाँ पर नाम से किनका बना है, तो जब भी भी आप income certificate बना है, ख आफेसरे चातों के मन में होते हैं कि जब भी हम a scholarship के लिया आवेदन करते तो कितना amount का हमें income certificate बनाना चीए income certificate बनाने के लिए अलग-अलग scholarship के लिए अलग rule होती है जैसे अगर मान लीजे आप तिंथ पास करते हैं तो यहाँ पे आपको डेर लाग से नीचे का ही income certificate मांगा जाता है आपका परिबार का जो income है डेर लाग से अगर कम है तभी आप इनके लिए आबेदन करेंगे उससे अधीक होगा तो फिर आपको पैसा नहीं मिलेगा income certificate जबी भी आप बनाया तो इस चीज को धियान रखे कि income का जो सुरोत है आप 90 से 45,000 यानि एक लाग से नीचे का ही बनाया जो कि बेटर होता है सबसे बेटर यही होता है उसके बाद अगर मान लिजे कोई जातर कोई admission लेना है किसी अच्छे इंवर्सिटी में तो वहाँ पे क्या करती है इंवर्सिटी प्राइवेट इंवर्सिटी में अगर आप admission लेंगे तो वहाँ पे एक चार्ज होता है कि आपका अगर परिवार का income अगर दो लाग तिन लाग से अगर कम है तो वहाँ पे admission नहीं होगा इंकम certificate कैसे बनाया जाता जिसके लिए हमने complete वीडियो बनाया है आप mobile phone से या laptop के से भी बना सकते है वो वीडियो अगर आप देखना चाहते तो यहाँ पे आपको मिल रहा होगा जाकर click करके देखिए या video description में लिंक है जाकर देखिए इसके अलाबे भी कोई doubt है comment करे सब्सक्राइब करें आने वाले वीडियो का जो भी notification होगा आपको मिल सकेगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद